Welcome student, स्वागत है आप सभी का triple C WiFi study channel पर। गुड मॉर्निंग टू ऑल। तो आप सभी के लिए क्लास स्टार्ट हो चुकी है और आज की क्लास चैप्टर नंबर सेवन और एट से होगी, जो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। तो आप सभी लोग इस क्लास को कंप्लीट पूरा देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास, और एक बार सभी लोग क्लास को शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट्स और भी साथी क्लास को ज्वाइन कर सकें, क्योंकि आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और तीस यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे आप सभी को, जो आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आप AEPS से कर सकते हैं cash withdraw, balance inquiry, cash deposit या फिर ऑल ऑफ these. तो AEPS से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपका कौन सा सही आंसर होगा? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑल ऑफ these. ठीक है, AEPS का मतलब होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। ठीक है, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। तो यहाँ पर आप कैश विदड्रा भी कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी भी कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट भी कर सकते हैं, यानी कि आपका all of these correct answer होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड में पूछा है USSD कितनी भाषाओं में उपलब्ध है, और कई बार पूछते हैं इसका पूरा नाम। तो USSD का फुल फॉर्म क्या होता है? अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है, और ये कितनी भाषाओं में उपलब्ध है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सेकंड का? तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा ट्वेल्व, USSD twelve, यानी कि बारह भाषाओं में उपलब्ध है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आप हिंदी के लिए कौन सा USSD कोड डायल करेंगे? Star double nine hash, star double nine star double two hash, या फिर star double nine star two three hash, या फिर इसमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. तो हिंदी के लिए कौन सा USSD कोड डायल करेंगे? ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, यहाँ पर बी सही होगा, star double nine star double two hash. ठीक है, और वैसे USSD कोड के लिए आप क्या डायल करते हैं? स्टार डबल नाइन हैश, लेकिन हिंदी में अगर पूछा जाए आपसे तो star double nine star double two hash आपका सही आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, निम्न में मैसेंजर उदाहरण है। अब इसमें से मैसेंजर किसका एग्जाम्पल है? सोशल साइट है, इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जाम्पल है, ई कॉमर्स है, या फिर नन ऑफ these. तो मैसेंजर किसका एग्जाम्पल है? इंस्टेंट मैसेजिंग का। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका, इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जाम्पल है मैसेंजर। ओके, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, क्विकर निम्न में से किस मॉडल का प्रकार है? बी टू बी का है, बी टू सी का है, सी टू बी का है, या फिर सी टू सी का है? तो यहाँ पर सही आंसर ऑप्शन डी होगा, सी टू सी। ठीक है, क्विकर या OLX ये सी टू सी मॉडल के हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी होगा, कस्टमर टू कस्टमर। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन पूछा है ई टिकटिंग प्रणाली कब शुरू हुई? तो इसका आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या होगा?
यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा वी सही, 12 अगस्त 2005 को, ठीक है, ध्यान रखना है। ई टिकटिंग कब शुरू हुई? तो 12 अगस्त 2005 को शुरू हुई, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्राउजर में नई टैब ओपन करने की शॉर्टकट की क्या होती है? आप एक ब्राउजर में नई टैब ओपन करेंगे, इसके लिए क्या शॉर्टकट की यूज करेंगे? सेवन में सही आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा कंट्रोल टी, ठीक है, कंट्रोल टी से आप ब्राउजर में एक नई टैब ओपन कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा आईएम का एक लाभ है? वायरस सुरक्षा, लागत, सुविधा, रियल टाइम। आईएम यानी कि इंस्टेंट मैसेजिंग का एक लाभ है, तो क्या होगा आपका सही आंसर क्वेश्चन नंबर एट का? तो यहाँ पर हो जाएगा डी ऑप्शन सही आपका, रियल टाइम, है ना। आईएम यानी कि इंस्टेंट मैसेजिंग का एक लाभ क्या है? तो रियल टाइम कम्युनिकेशन होता है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। और अगला क्वेश्चन पूछा है, व्हाट्सएप पर किसी ग्रुप में कितने लोगों को जोड़ सकते हैं? तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? व्हाट्सएप पर किसी ग्रुप में कितने लोगों को जोड़ सकते हैं, तो राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी आपका दो सौ छप्पन, ठीक है। और ध्यान रखना है वहां पर अगर दो सौ छप्पन है तो ठीक है, अगर आपको दो सौ सत्तावन मिलता है तो आप उसे भी टिक करेंगे, क्योंकि दो सौ सत्तावन लोग भी आप जोड़ सकते हैं अधिकतम दो सौ सत्तावन, लेकिन ऑप्शन में अगर सत्तावन नहीं दिया है, ठीक है, और छप्पन दिया है तो फिर आप उसे टिक करेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना है इस चीज़ का भी। यहाँ पर फिलहाल आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दो सौ छप्पन, ठीक है। और अगर दो सौ सत्तावन का ऑप्शन दिया है तो आप उसे टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है टीसीपी आईपी, जावा, एचटीएमएल या फिर फ्लैश। तो इसमें से आपको आंसर करना है इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए आपका टीसीपी आईपी, ठीक है। और कई बार ऐसे पूछते हैं कि इंटरनेट में आ, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला प्रोटोकॉल है, तो कौन सा होगा? टीसीपी आईपी होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन पूछा है एमएमआईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहाँ पर आपको आंसर करना है एमएमआईडी का पूरा नाम क्या होता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मोबाइल मनी आइडेंटिफायर, ठीक है, मोबाइल मनी आइडेंटिफायर आपका सही आंसर होगा। और अगला क्वेश्चन पूछा है, शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को कहा जाता है। शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को कहा जाता है computer governance, email governance, internet governance या फिर ई गवर्नेंस।
तो यहाँ पर हो जाएगा डी ऑप्शन सही आपका, ई गवर्नेंस, ठीक है। शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को क्या कहते हैं? E governance, option number D हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट में एक्सेस हेतु प्रयोक्ता का कंप्यूटर जिस कंप्यूटर से कनेक्ट होता है उसे कहते हैं, ठीक है। इंटरनेट, इंटरनेट में एक्सेस हेतु प्रयोक्ता यानी कि यूजर का कंप्यूटर जिस कंप्यूटर से कनेक्ट होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं सर्वर। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा यहाँ पर, सर्वर, ठीक है। और यूजर का कंप्यूटर क्या कहलाएगा? क्लाइंट कहलाएगा या नोड कहते हैं उसे। और यहाँ पर हो जाएगा आपका सही आंसर सर्वर, ठीक है, या फिर इसे होस्ट भी कहते हैं, तो जो ऑप्शन में दिया हो उस हिसाब से आप लोग टिक कर लेंगे, ठीक है, जो भी हो। अगला क्वेश्चन पूछा है, ट्विटर को कहा जाता है e commerce, blogger, micro blogging या फिर नन ऑफ these. तो ट्विटर को क्या बोला जाता है, यहाँ पे कौन सा होगा आपका सही आंसर क्वेश्चन नंबर 14 का? तो ध्यान रखना है यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा माइक्रो ब्लॉगिंग, ठीक है। ट्विटर को कहा जाता है micro blogging, option number C. Next question पूछा है, एफटीपी इंटरनेट बैंक से संबंधित है, ट्रू है कि फॉल्स? तो ये हो जाएगा फॉल्स, एफटीपी इंटरनेट बैंक से संबंधित नहीं है, ठीक है। फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसका पूरा नाम होता है, अभी ध्यान रखना है, कई बार पूछ लेते हैं। और अगला क्वेश्चन पूछा है, जीमेल में अधिकतम कितना अटैचमेंट हो सकता है, मैक्सिमम अटैचमेंट साइज क्या है जीमेल में? तो क्वेश्चन नंबर 16 का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा 25 एमबी, ठीक है, 25 एमबी होगा। और अगला क्वेश्चन है, एम बैंकिंग किसका उदाहरण है? Phone banking, mobile banking, telephone banking या फिर इंटरनेट बैंकिंग। तो एम बैंकिंग निम्न में से किसका एग्जाम्पल है, क्या होगा इसका सही आंसर? यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, मोबाइल बैंकिंग, ठीक है, मोबाइल बैंकिंग आपका सही आंसर हो जाएगा। अब पूछा है मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर का सामान्य नाम क्या है? मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर का सामान्य नाम क्या है? तो यहां पर फर्स्ट ऑप्शन होगा मॉडम, ठीक है, और मॉडम का ही पूरा नाम होता है मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर। तो जिस प्रकार से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए आप लोग बता सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, वेबसाइट का कलेक्शन है ग्राफिक्स, प्रोग्राम्स, एल्गोरिथम या फिर वेब पेजेस। और अगला क्वेश्चन है, वेबसाइट डैश का कलेक्शन है। तो वेबसाइट किसका कलेक्शन है? ग्राफिक्स है, प्रोग्राम्स हैं, एल्गोरिथम्स हैं या फिर वेब पेजेस हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा वेब पेजेस, ठीक है। वेबसाइट्स किसका कलेक्शन होते हैं? वेब पेजेस का कलेक्शन होते हैं। तो अगला क्वेश्चन पूछा है, लैन में वैन के मुकाबले डाटा अधिक तेजी से ट्रांसफर होता है, सही है कि गलत? क्या होगा सही आंसर क्वेश्चन नंबर 20 का? तो यहाँ पर भी राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, लैन यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क में वैन यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क के मुकाबले डेटा अधिक तेजी से ट्रांसफर होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब पूछा है डीएसएल का पूरा नाम क्या होता है?
तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन होगा डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ठीक है। डीएसएल का फुल फॉर्म क्या होता है? डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? Uniform resource locator, unique resource locator, uniform register locator या फिर नन ऑफ दीज. तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा uniform resource locator, option number एक सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है ATM pin, mobile banking pin आदि बदलते रहने चाहिए, ट्रू है कि फॉल्स? तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन एक करेक्ट हो जाएगा। ATM pin, mobile banking pin आदि बदलते रहने चाहिए, तो फर्स्ट ऑप्शन आपका सही होगा। और पूछा है सी टू सी का पूरा नाम क्या होता है? तो सी टू सी का फुल फॉर्म क्या होता है? यहाँ पर सही आंसर क्या होगा 24 का? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा customer to customer, option number B आपका सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है नाबार्ड की स्थापना किसने की? तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? नाबार्ड की स्थापना किसने की? तो ध्यान रखना है यहाँ पर हो जाएगा वी शिवारमन कमेटी, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा आपका। और अगला क्वेश्चन है बेसिक का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा Wigner's all purpose symbolic instruction code, basic का पूरा नाम होता है। तो अगला क्वेश्चन पूछा है एआरसी नेट का पूरा नाम क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो एआरसी नेट का मतलब होता है अटेस्ड रिसोर्स कंप्यूटर नेटवर्क, ठीक है, ध्यान रखना है अटेस्ड रिसोर्स कंप्यूटर नेटवर्क होता है। और अगला क्वेश्चन है ओएसआई का पूरा नाम क्या होता है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, ठीक है, ओएसआई का पूरा नाम क्या होता है? ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन होता है। और कई बार पूछते हैं कि ओएसआई का ओएसआई रेफरेंस मॉडल कितनी लेयर होती हैं, तो टोटल लेयर कितनी होती है ओएसआई में? सेवन होती है, ध्यान रखना है, ठीक है, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन इसका पूरा नाम होता है। अगला क्वेश्चन पूछा है आईएमएपी का नवीन संस्करण क्या है? आईएमएपी का नवीन संस्करण क्या है? और कई बार इसका पूरा नाम भी पूछते हैं, तो इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल होता है इसका पूरा नाम, ठीक है। और यहाँ पर आपका सही आंसर 29 का क्या होगा? तो ऑप्शन बी हो जाएगा I M A P four, I M A P four इसका नवीन संस्करण है। और अगला क्वेश्चन है डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है?
तो यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन करेक्ट आपका, वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका क्या होगा, सी करेक्ट हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, मैक एड्रेस कितने बिट का होता है? और कई बार पूछते हैं मैक एड्रेस का पूरा नाम, तो मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है, और ये कितने बिट का होता है? तो सही आंसर क्या होगा, यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा 48 बिट का, ठीक है। कितने बिट का होता है, 48 बिट का होता है। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से वायरस ट्रांसमिशन का प्रकार नहीं है। निम्न में से वायरलेस ट्रांसमिशन का प्रकार नहीं है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा 32 का? इसमें से कौन सा वायरलेस ट्रांसमिशन का प्रकार नहीं है? Radio wave transmission, microwave transmission, optic fibre या इंफ्रारेड वेव ट्रांसमिशन, कौन सा वायरलेस ट्रांसमिशन प्रकार नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर ये आपका क्या है, ये वायरलेस का प्रकार नहीं है, बाकी सभी क्या है, वायरलेस हैं, ठीक है। ऑप्टिकल फाइबर क्या है, वायर्ड है, और बाकी सभी रेडियो वेव्ड, माइक्रोवेव या फिर इंफ्रारेड, ये सभी के सभी वायरलेस हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और आज की क्लास बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ सभी को क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अगर अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना, और जो भी स्टूडेंट चैनल पर फर्स्ट टाइम है आप लोग सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। और आप सभी लोग मुझे क्वेश्चन जरूर सेंड करना। क्वेश्चन सेंड करने के लिए आप मुझे मेल कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी मैसेज कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी अपने क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं। ओके, आज के लिए इतना ही। गुड मॉर्निंग का, थैंक्स फॉर वॉचिंग।